बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं सूरज राज और आज बहुत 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 बड़ी गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए। चैनल को भी सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। देखिए आज हम बात करने वाले हैं जो mjpru Rohilkhand university के स्टूडेंट है उनके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। और आपको ये पता होगा कि जो हमने इंपोर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कराए थे वो सारे के सारे पेपर में आए हैं। ये आपको क्लियर हो गया? बताओ, ये बात सभी को क्लियर है? पहले बताओ आप, मैंने जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, वो सब सारे के सारे आए या नहीं? ये mjpru Rohilkhand यूनिवर्सिटी बरेली का पेपर आप देख रहे हैं, बरेली वालों का पेपर है, ये बरेली यूनिवर्सिटी का पेपर है, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली का पेपर है। आप देखो ये है BA पार्ट वन, ये है 2022 का पेपर। और एक है एजुकेशन, जिसे कह सकते हैं शिक्षा शास्त्र का फ़र्स्ट पेपर है। आप ध्यान से देख लो, 35 नंबर का पेपर था और ये तीन घंटे का। जिन ये प्राइवेट स्टूडेंट होगा और जो एक्स स्टूडेंट है जो फेल हो चुके थे उनका ये पेपर पड़ा था, उन्होंने फॉर्म फिल किया था और उनका पेपर हुआ है। मैंने आपको दो दिन पहले इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए थे और वो सारे के सारे क्वेश्चन में आए हैं, ये क्लियर है। और आपसे वादा करता हूं आगे भी आगे भी आप हम पर भरोसा करिए और अपने दोस्तों पर, जैसे ही आप क्लास में पहुंचते हैं पेपर देने के लिए, तुरंत सबसे कह दो कि कौन कौन यहां paper hacker यूट्यूब चैनल से पढ़ के आया है, बताओ। तो बच्चे कुछ कहेंगे कि हम भी पढ़ के आए भाई, हम भी पढ़ के आए। तो आपको उनसे कंपटीशन करना है कि भाई तू भी पढ़ के आया, मैं भी पढ़ के आया, अब देखते हैं किसके ज्यादा नंबर आते हैं, समझ रहे हैं ना? तो वो हमें देखना है। और सबको बता दो कि paper hacker यूट्यूब चैनल से ही पढ़ना है, बाकी किसी और पर भरोसा नहीं करना है, समझ रहे हैं ना? और चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना है, वीडियो को लाइक करना है और इस वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक पर सब पर शेयर कर दो यार, सब पर शेयर कर दो, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ कष्ट, मतलब कह सकते हैं संघर्ष करके वीडियो के लेके आता हूं, संघर्ष करके। तो आपको भी मेरे लिए एक वादा करना होगा, प्लीज वादा करिए मुझसे, मुझसे वादा करिए कि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे और अपने जितने भी दोस्त हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, सबको बताएंगे। जो भी छात्र उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहा है या फिर लेखपाल की तैयारी कर रहा है, पैट की तैयारी कर रहा है, इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहा है, ठीक है ना, तो उन सभी से छात्रों से कहना चाहूंगा कि वो paperhacker dot in website पर जाकर अपने नोट्स फ्री में डाउनलोड कर सकता है। ये है, आप हमसे वादा करिए, आप सभी को बताएंगे कि paper hacker यूट्यूब चैनल से पढ़ें और Paper Hacker वेबसाइट से जाकर अपना डाउनलोड कर सकते हैं नोट्सों को। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और इस वीडियो को शेयर करो, मुझसे भरोसा, देखिए मैं आप पर भरोसा करता हूं, आप मुझ पर भरोसा करिए। और भरोसा ये है कि आप हमारी वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। अब बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे, हम एजुकेशन के फ़र्स्ट पेपर में आ चुके हैं BA 1st year वालों के लिए। हम देखते हैं 2022 का पेपर कैसा कैसा बना है। अब यहां देख लो, ये है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, एक कॉल आ रहा है, सुबह से बहुत ज्यादा कॉल आ रहा है, आप देख सकते हो। फिर दोबारा कॉल आ गया, मैं इस बच्चे को उठा लेता हूँ, काफी टाइम से कॉल कर रहे हैं। अभी एक एक छात्र का कॉल आया था, उसकी नकल पकड़ी गई है और वो कह रहा था मैं टॉयलेट करने गया, टॉयलेट में करके दस वापस आया तो मेरे कुर्सी के नीचे किसी ने क्या डाल दी, चिट डाल दी, और टीम ने आकर मुझे पकड़ लिया और क्या कर दिया, यार नकल तुम कर रहे हो, ये गलत आरोप कैसे लगा सकते हो तुम दूसरे पर यार, है ना। तो ऐसा मत करो यार, ठीक है। ये ऐसे कॉल आते रहते हैं बहुत सारे। यहाँ देखो अब बात करने वाले हैं लॉन्ग क्वेश्चन, सात नंबर का एक क्वेश्चन है, ध्यान देखना। अब आपको सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है, ये बोला गया है। यहाँ नीचे जाएंगे, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, पहला ही क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया, पूरा क्वेश्चन आ गया। देखो शिक्षा क्या होती है, शिक्षा के महत्व को स्पष्ट करते हुए उनके उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए, पूरा क्वेश्चन फंसा सात नंबर का। देखो वही बताया था, वही बताया था ना। देखो अनुपूर्णता पूर्णता की अभियुक्ति कथन को स्पष्ट करिए, ये क्वेश्चन नहीं दिया था, छोड़ दो इसको। उसके बाद में ये देखो, ये क्वेश्चन देखेंगे, यहां बोला गया है, देखो यहां बोला गया है शिक्षा के अभी अभिकरणों से आप क्या अभिप्राय है, अभिकरणों के बारे में बताया था मैंने, शिक्षा के अभिकरण। और यहाँ देखो ये वाला क्वेश्चन भी ना इंपोर्टेंट, देखो किसी छात्र ने टिकरी भी लगा दिया है कि सर के दोनों फंसे हैं। ये छात्र वही है जो हमें अपने हमसे हमारे चैनल से तैयारी करके जाते हैं और अच्छे नंबर से पास होते हैं, ठीक है। अब देखो क्या करना है हमें, ये पूरा क्वेश्चन फंसा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यह बोला गया है शिक्षा में जनसंचार के साधनों की उपयोगिता पर प्रकाश डालिए, पूरा क्वेश्चन फंसा है। वहीं बात की जाए, देखो ये पूरा क्वेश्चन फंसा है, सात सात नंबर के चौदह नंबर के ये क्वेश्चन फंस चुके हैं। और आप देख सकते हो यहाँ वैश्विक महामारी के लिए मैंने इंपोर्टेंट नहीं दिया था, लेकिन नीचे आप ये क्वेश्चन देखेंगे कि शिक्षा के सिद्धांत के पाठ्यक्रम के अध्ययन को आप क्या समझते हैं, उनके जीवन बदलाव में आप अनुभव बताइए, ये व्याख्या, पूरा क्वेश्चन फंसा है भाई जो हमने आपको इंपॉर्टेंट दिया। सात नंबर, चौदह, सात या इक्कीस नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन फंसे हैं। अब शॉर्ट क्वेश्चन पहुंच जाओ, दो दिन पहले लीक, सबसे बड़ी खबर आपके लिए आज की, ठीक है। यहाँ सेक्शन नंबर बी बोला गया है और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन बोला गया है। यहाँ बोला गया है पांच क्वेश्चनों के आंसर देना है, कि नहीं पांच प्रश्नों के उत्तर आपको देना है और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर सौ शब्दों का होना चाहिए, ये बोल रहा है। और ये जो क्वेश्चन होगा वो उसका दो नंबर का होगा। अब यहां देखो पहला क्वेश्चन है शिक्षित और अशिक्षित व्यक्ति में आप क्या अंतर है, ये तो बना बना के लिख दोगे, एक अनपढ़ व्यक्ति और एक पढ़ा लिखा व्यक्ति, इन दोनों में क्या अंतर है, ये तो हमसे पूछा है यार, इतना ना कर सकते हो तुम, कतई गजब जहर क्वेश्चन आता है। अब देखो यहाँ कह रहा है शिक्षा द्वारा समाज परिवर्तन कैसे होते हैं। यार एक बात बताओ, आप पढ़े लिखे हो, एजुकेशनल व्यक्ति हो, तो आपको क्या हुआ, आपके बदलाव, आपकी सोच बिल्कुल अलग होगी, सबसे बेहतरीन होगी यार, सब कुछ अलग करने के लिए सोचोगे। लेकिन जो अनपढ़ होगा वो आप जाओगे। अब देखो यहां बोला है शिक्षा द्वारा सामाजिक परिवर्तन परिवर्तन कैसे हो सकता है, तो यार आपको बताना, जब एजुकेशन अच्छी होगी, हमारी शिक्षा अच्छी होगी, समझ अच्छी होगी, समझदार हमें बनना होगा, तो हम अच्छे काम करेंगे।
अब हम अनपढ़ हैं तो क्या करेंगे यार, हम तो कसी खोदेंगे, तो हमें समझ क्या होगा, समाज में कोई परिवर्तन थोड़ी ला सकते हैं आप कसी खोद कर या फोड़ा ला कर या फिर कुछ करके, समझ रहे हैं ना। तो शिक्षा के साथ साथ आप कसी खोद रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, तो आपको दोनों की नॉलेज मिल रही है, वहां दोनों की नॉलेज है आपको। लेकिन केवल आप फोड़ो खींच रहे हो तो यार गलत है, शिक्षा भी जरूरी है। तो शिक्षा के द्वारा सामाजिक परिवर्तन कैसे ला सकते हैं वो आप बना के कर सकते हैं। यह लोकतांत्रिक भावना का विकास शिक्षा द्वारा किस प्रकार किया जाना चाहिए, ये भी क्वेश्चन आप बड़े आसानी से कर दोगे। ये क्वेश्चन देखो, शिक्षा संस्कृति संसार, ये पूरे सारे क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट दिए थे। शिक्षा संस्कृति, ठीक है, संचालन और इनका विकास कैसे हुआ है आपको बताया। शिक्षा में संस्कृति का जो कह सकते हैं संचरण है और इनका विकास है वो कैसे हुआ है वो आप बताना है। सेक्शन नंबर यदि सी में जाएंगे तो यहाँ देखो एक एक नंबर का, देखो यहाँ चौदह नंबर के वो क्वेश्चन मान लो और लगभग में दस क्वेश्चन ये नंबर के, मतलब कि आठ ही नंबर के मान लो, तो कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे तुम्हारे, हो जाएंगे कितने, बाईस, बाईस नंबर ये हो गए। और कम से कम तीन नंबर यहाँ से, तीन से चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से आपके। यदि हमारी आप एमसीक्यू क्वेश्चन की पीडीएफ को आपको डाउनलोड कर लेते हैं, जो बिल्कुल हम लोग फ्री में प्रोवाइड करा रहे हैं, आप प्ले स्टोर पर जाइए, प्ले स्टोर पर सर्च करिए paper hacker, paper hacker BS, paper hacker education first year MCQ question, ऐसे करके सर्च करिए तो आपका वहां आ जाएंगे एमसीक्यू, ठीक है। इस तरीके से हमने बना रखे हैं। अब यहाँ देखो पहला क्वेश्चन यहाँ से बोला गया है कि यहाँ कह रहा है परिवार बच्चे की प्रथम पाठशाला है, बिल्कुल सही है यार। एक बात तो जो फैमिली है वो बच्चे को सिखाना, बच्चे को सबको सिखाना, पाठशाला कुछ ज्ञान देना, ये मम्मी है पापा है, ये प्रथम पाठशाला कहलाती है यार, ठीक है। ये कह रहा है आज देखो यहाँ बोला दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो कह रहा है आज का बालक कल का नागरिक नहीं है। यार क्यों नहीं है, आज का जो बालक होगा कल का नागरिक नहीं होगा, क्यों नहीं होगा भैया, ये तो असत्य बात है। नहीं देखो नहीं है, बिल्कुल सत्य नहीं है, ये असत्य बात है, ठीक है। इस तरीके से आपको देखना है और यही सब क्वेश्चनों के आंसर लगाना है। आर्टिकल 45 से संबंधित निःशुल्क शिक्षा से है। अब एक बताओ आर्टिकल जो 45 है उसमें क्या दे रखा है यार, बिल्कुल बात सही है। आर्टिकल 45 बोलता है कि भाई जो माता पिता है, छियासीवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया, उनसे कहा गया कि वो अपने बच्चों को शिक्षा दे, वो भी निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी, ठीक है, कर्तव्य बनता है। तो ये बात सही है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर क्या होगा बेटा, ठीक है, छह महीने तक शिक्षा देने का प्रावधान दिया गया आर्टिकल कितने में, 45 में, आप सभी को पता होगा, ठीक है, वो भी निःशुल्क, ठीक है, चौदह वर्ष तक की आयु तक बच्चों को। तो आप देख सकते हो क्या हो गया बेटा, ऑप्शन नंबर क्या है, इसमें सत्य लगा दो। पांचवें वाले क्वेश्चन में जाओ, ये ये क्वेश्चन मैंने आपको देखा नहीं है, इसके आप खुद देख लेना क्या रहेगा इसका आंसर। और पांचवा क्वेश्चन आपके सामने शायद ये ये कोई और पेपर आ गया, सातवां और ये पांचवा, कुछ और पेपर है, इसको छोड़ दीजिए। तो ये था आपके लिए जो पेपर बने हैं, जो आपका फर्स्ट ईयर वालों के लिए जो एजुकेशन का फ़र्स्ट पेपर हुआ है, मैंने पूरा पेपर दिखा दिया, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे वही फंसे हैं। तो मतलब कि वही बाईस और तीन पच्चीस नंबर का फंसा है, और जो आपका टोटल चौंतीस नंबर का था, चौंतीस का था, पैंतीस का था, एक मिनट देखते हैं, चौंतीस पैंतीस नंबर का था। अब ये कितने का फंसा है, पच्चीस नंबर का। देखिए यहाँ से आपको क्या कर देना है, यहाँ आपको पच्चीस सौ को भाग देना है पैंतीस से, पच्चीस सौ को भाग देना है पैंतीस से, आपका परसेंटेज निकल के आ जाएगी, कितना परसेंटेज फंसा है। पच्चीस सौ को भाग देना है पैंतीस से, ठीक है, भाग देना है, भाग देना है पैंतीस से, तो आपके सामने पैंसठ परसेंटेज निकल के आएगी, इकहत्तर पॉइंट इकहत्तर पॉइंट फोर टू परसेंटेज फंसी है। मतलब कि मैंने जो आपसे वादा किया था दो दिन पहले सत्तर परसेंट फंसने का, वो मैंने पूरा किया। अब आपने वीडियो को एक बार लाइक नहीं किया, आप मुझसे वादा करो इस वीडियो को आप अपने दोस्तों तक, अपने फैमिली मेंबर्स तक, जितने भी लोग हैं, दोस्त हैं, सहेली हैं, सहेली हैं, सबको आप पहुंचाओगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। एक बार सभी लोग बोलेंगे भारत माता की जय, भारत माता की जय। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को कीमती वक्त देने के लिए।